देखो, पिछले महीने के car sales report के अंदर काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव हो चुके हैं। जैसे कि आपको tata nexon की पोजीशन काफ़ी ज़्यादा नीचे देखने को मिल जाएगी, वो तो सीधा ग्यारहवें नंबर पर जा चुकी है। इसके अलावा मारुति सुजुकी की जो ब्रेजा है, इसने काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट करी है और वो तीसरे नंबर पर आ चुकी है। लेकिन टाटा की एक SUV कार ऐसी भी है जिसने फर्स्ट पोजीशन अचीव कर ली है और आज के डेट में ये पूरे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अंदर फिलहाल के लिए राज कर रही है। इस वीडियो के अंदर मैं उन पच्चीस कारों के बारे में आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं जो कि लास्ट मंथ पूरे भारत में सबसे ज़्यादा बिकी है। ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर पिछले महीने टाटा की अल्ट्रोज आई है। ये एक प्रीमियम सेगमेंट की हैचबैक कार है और इस कार के पिछले महीने 5148 यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में चार हज़ार छह सौ अट्ठावन यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको year on year Tata Altroz के सेल्स में 11% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी और इस हैचबैक कार की कीमत छह लाख पैंसठ हज़ार रुपये से शुरू होकर दस लाख अस्सी हज़ार रुपये तक चली जाती है। आपको टाटा अल्ट्रोज के अंदर सीएनजी का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा, जिसके तहत ये कार आपको अच्छा खासा माइलेज देने वाली है। ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पर हुंडई की आई ट्वेंटी आई है। ये टाटा अल्ट्रोज के साथ और बलेनो के साथ अराइवल करती है और आई ट्वेंटी के पिछले महीने पाँच हज़ार एक सौ निन्यानवे यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में छः हज़ार चार सौ बहत्तर यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको आई ट्वेंटी के सेल्स में ईयर ऑन ईयर ट्वेंटी परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी। वही आई ट्वेंटी की कीमत सात लाख चार हज़ार रुपये से शुरू होकर ग्यारह लाख इक्कीस हज़ार रुपये तक चली जाती है। यहाँ पर अगर मैं कीमत को कंपेयर करूँ तो आपको आई ट्वेंटी की कीमत अल्ट्रोज के मुकाबले थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, चाहे वो बेस मॉडल हो चाहे वो टॉप मॉडल हो। लेकिन आपको आई ट्वेंटी के अंदर सीएनजी का ऑप्शन नहीं मिलेगा और टाटा की अल्ट्रोज सीएनजी किट के साथ भी अवेलेबल है। तो ये एक डिफरेंस आपके सामने है। ट्वेंटी थर्ड पोजीशन पर पिछले महीने किया की करेंस आई है और ये एक सिक्स सीटर और सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन वाली एमवीवी कार है और इसके पिछले महीने टोटल पाँच हज़ार तीन सौ अट्ठाईस यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में छह हज़ार एक सौ सात यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको किया करेंस के सेल्स में ईयर ऑन ईयर थर्टीन परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी और इसकी कीमत दस लाख बावन हज़ार रुपये से शुरू होकर उन्नीस लाख सड़सठ हज़ार रुपये तक चली जाती है। हालांकि किया की करेंस काफ़ी बेहतरीन कार मानी जाती है। फीचर्स के मामले में, कंफर्ट के मामले में ये कार आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगी, लेकिन एक जगह पर यह कार आपको डिसअपॉइंट करने वाली है, वो है सेफ्टी। ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन पर महिंद्रा की एक्सयूवी सेवन डबल आई है और इस कार के पिछले महीने छह हज़ार एक सौ चौंतीस यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में चार हज़ार सात सौ सत्तावन यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको ईयर ऑन ईयर 29% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी और एक्सयूवी सेवन डबल की कीमत लगभग 14 लाख रुपए से शुरू होकर 27 लाख रुपए तक चली जाती है। हालांकि इसके टॉप मॉडल के अंदर आपको एडास जैसे जबरदस्त फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पर थार आई है और ये एक ऑफ रोडर कार है, काफी ज्यादा मानी जाती है ऑफ रोडिंग के लिए और लास्ट मंथ थार के 6160 यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में 5302 यूनिट बिके थे।
यहाँ पर आपको year on year Mahindra Thar के सेल्स में 16 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। थार की कीमत ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार रुपए से शुरू होकर सत्रह लाख साठ हज़ार रुपए तक चली जाती है। ट्वेंटी पोजीशन पर किया की सेल्टोस आई है। अब देखो यहाँ पर आपको किया सेल्टोस के सेल्स में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल जाएगी। अगर हम पिछले दो तीन सालों का सेल कंपेयर करें, वहाँ पर ये टॉप टेन लिस्ट के अंदर आती थी, लेकिन अब इसकी रैंकिंग काफ़ी ज़्यादा नीचे जा चुकी है। लास्ट मंथ किया सेल्टोस के छः हज़ार सात सौ चौंतीस यूनिट बिके हैं, वही पिछले साल के अप्रैल में सात हज़ार दो सौ तेरह यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको year on year Kia Seltos के सेल्स में सात परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी। इसके फेसलिफ्ट मॉडल की कीमत लगभग दस लाख नब्बे हज़ार रुपये से शुरू होकर बीस लाख पैंतीस हज़ार रुपये तक चली जाती है। नाइनटीन पोजीशन पर टाटा की टियागो आई है, जो कि एक एंट्री लेवल हैचबैक कार है और टाटा टियागो के लास्ट मंथ छः हज़ार सात सौ छियानवे यूनिट बिके हैं। वहीं पिछले साल के अप्रैल में 8,450 यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको ईयर ऑन ईयर टियागो के सेल्स में 20 परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी। इस एंट्री लेवल हैचबैक कार की कीमत पाँच लाख पैंसठ हज़ार रुपये से शुरू होकर लगभग आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये तक चली जाती है और ये पेट्रोल इंजन के साथ भी आ जाती है। इसके अंदर आपको सीएनजी किट का ऑप्शन भी मिल जाएगा और कंपनी ने इसका इलेक्ट्रिक मॉडल भी इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। एटीन नंबर पर टोयोटा की इनोवा क्रिस्टा और हाईक्रॉस आई है। अब देखो ये जो सेल मैं आपको बताऊंगा ये दोनों ही मॉडल का बताने वाला हूँ। लास्ट मंथ इन दोनों ही कारों के सात हज़ार एक सौ तीन यूनिट बिके हैं। वहीं पिछले साल के अप्रैल में लगभग चार हज़ार आठ सौ सैंतीस यूनिट बिके थे। यहाँ पर ईयर ऑन ईयर इन दोनों ही कारों के सेल्स में आपको 47 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। सेवनटीन पोजीशन पर मारुति सुजुकी की ग्रैंड विटारा ही है, जो कि एक नया प्रोडक्ट है मारुति सुजुकी की तरफ से और लास्ट मंथ ग्रैंड विटारा के सात हज़ार छः सौ इक्यावन यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में सात हज़ार सात सौ बयालीस यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको हार्डली कुछ यूनिट का डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, लेकिन इस कार की कीमत लगभग ग्यारह लाख रुपए से शुरू होकर बीस लाख रुपए तक चली जाती है। सिक्सटीन नंबर पर हुंडई की एक्सटर आई है, जो कि टाटा पंच के साथ राइवल करती है और टाटा पंच की पोजीशन आपको फर्स्ट देखने को मिल जाएगी। वहीं हुंडई एक्सटर की पोजीशन सिक्सटीन नंबर पर जा चुकी है। लास्ट मंथ हुंडई एक्सटर के सात हज़ार सात सौ छप्पन यूनिट बिके हैं और इसकी कीमत छः लाख तेरह हज़ार रुपये से शुरू होकर दस लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये तक चली जाती है। यहाँ पर आपको टाटा पंच की कीमत और हुंडई एक्सटर की कीमत लगभग सेम ही देखने को मिल जाएगी। फिफ्टींथ पोजीशन पर किया की सोनेट आई है, जो कि एक compact SUV car है और किया सोनेट के लास्ट मंथ सात हज़ार नौ सौ एक यूनिट बिके हैं। वहीं पिछले साल के अप्रैल में नौ हज़ार सात सौ चौवालीस यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको किया सोनेट के सेल्स में ईयर ऑन ईयर 19 परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी। किया सोनेट की कीमत लगभग आठ लाख रुपए से शुरू होकर fifteen lakh sixty nine thousand rupees तक चली जाती है।
फोर्टीन पोजीशन पर मारुति सुजुकी की अल्टो आई है। अब देखो कभी कभी अल्टो टॉप टेन लिस्ट के अंदर आ जाती है कभी कभी टॉप फाइव लिस्ट के अंदर ये अपनी जगह बना लेती है, लेकिन पिछले चार से पाँच महीनों में ये टॉप टेन लिस्ट के बाहर चली गई है। तो यहाँ पर इसके सेल्स में आपको काफ़ी बड़ा ड्रॉप देखने को मिल जाएगा। लास्ट मंथ अल्टो के टेन के नौ हज़ार तिरालीस यूनिट बिके हैं, वही पिछले साल के अप्रैल में ग्यारह हज़ार पाँच सौ अड़तालीस यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको year on year Alto K ten के सेल्स में 22 परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी। इसकी कीमत लगभग चार लाख रुपए से शुरू होकर पाँच लाख छियानवे हज़ार रुपये तक चली जाती है। थर्टीन पोजीशन पर हुंडई की वेन्यू आई है। ये भी एक compact SUV car है और हुंडई वेन्यू के पिछले महीने 9120 यूनिट बिके हैं। वहीं पिछले साल के अप्रैल में 10,342 यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको हुंडई वेन्यू के सेल्स में ईयर ऑन ईयर 12 परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी और इसकी कीमत सात लाख चौरानवे हज़ार रुपये से शुरू होकर तेरह लाख अड़तालीस हज़ार रुपये तक चली जाती है। ट्वेल्थ पोजीशन पर महिंद्रा की बोलेरो आई है। अब ये जो सेल मैं आपको बताने वाला हूँ, ये सेल बोलेरो न्यू और बोलेरो का क्लासिक मॉडल मिलाकर हुआ है। दोनों ही कारों के पिछले महीने नौ हज़ार पाँच सौ सैंतीस यूनिट बिके हैं। वहीं पिछले साल के अप्रैल में नौ हज़ार चौवन यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको फाइव परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी और बोलेरो की कीमत नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये से शुरू होकर बारह लाख पंद्रह हज़ार रुपये तक चली जाती है। इलेवेंथ पोजीशन पर टाटा की nexon आ चुकी है और इसके सेल्स में आपको काफ़ी बड़ा ड्रॉप देखने को मिल जाएगा। ईयर ऑन ईयर इसके सेल्स में ड्रॉप आ चुका है और मंथ ऑन मंथ भी आपको काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल जाएगी। हालांकि दो तीन महीने पहले ये फर्स्ट पोजीशन पर आती थी, कभी कभी सेकंड नंबर पर भी आ जाती थी, लेकिन अब इसकी रैंकिंग सीधा इलेवेंथ नंबर पर जा चुकी है। लास्ट मंथ tata nexon के ग्यारह हज़ार एक सौ अड़सठ यूनिट बिके हैं, वही पिछले साल के अप्रैल में पंद्रह हज़ार दो यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको ईयर ऑन ईयर इस कार के सेल्स में 26 परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाएगी, लेकिन मंथ ऑन मंथ इसके सेल्स में काफ़ी भारी गिरावट आ चुकी है। tata nexon की कीमत आठ लाख पंद्रह हज़ार रुपये से शुरू होकर पंद्रह लाख अस्सी हज़ार रुपये तक चली जाती है। टेंथ पोजीशन पर मारुति सुजुकी की इको आई है और इसके पिछले महीने बारह हज़ार साठ यूनिट बिके हैं, वहीं पिछले साल के अप्रैल में दस हज़ार पाँच सौ चार यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको 15 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी और इको की कीमत पाँच लाख बत्तीस हज़ार रुपये से शुरू होकर छः लाख अट्ठावन हज़ार रुपये तक चली जाती है। नाइन्थ पोजीशन पर मारुति सुजुकी की अर्टिगा आई है और अर्टिगा के पिछले महीने तेरह हज़ार पाँच सौ चवालीस यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में पाँच हज़ार पाँच सौ बत्तीस यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको 145 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। देखो इस कार के ऊपर आपको अच्छा खासा वेटिंग पीरियड देखने को मिल जाएगा। इसके सीएनजी मॉडल की भी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, इसी वजह से इसके सेल्स में आपको काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने को मिल जाएगा। हालांकि अर्टिगा को काफ़ी लोग पसंद करते हैं, इसके अंदर आपको काफ़ी बेहतरीन कंफर्ट देखने को मिल जाएगा, इंजन भी काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है और इसकी कीमत eight lakh sixty nine thousand rupees से शुरू होकर thirteen lakh three thousand rupees तक चली जाती है। एट्थ नंबर पर मारुति सुजुकी की बलेनो आई है। अब देखो कभी कभी बलेनो की रैंकिंग फर्स्ट पर रहती है, कभी कभी ये सेकंड, कभी कभी थर्ड पर रहती है, लेकिन लास्ट मंथ बलेनो सीधा आठवें नंबर पर जा चुकी है।
पिछले महीने बलेनो के 14,049 यूनिट बिके हैं, वहीं पिछले साल के अप्रैल में 16,180 यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको ईयर ऑन ईयर बलेनो के सेल्स में 13% की गिरावट देखने को मिल जाएगी। बलेनो की कीमत six lakh sixty six thousand rupees से शुरू होकर nine lakh eighty eight thousand rupees तक चली जाती है। सेवेंथ पोजीशन पर मारुति सुजुकी की फ्रॉन्क्स आई है। ये बलेनो का SUV वर्जन है और इसको रिसेंटली इंडिया में लॉन्च किया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी इसने बलेनो को हरा दिया है। लास्ट मंथ इसके चौदह हज़ार दो सौ छियासी यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में आठ हज़ार सात सौ चौरासी यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको ईयर ऑन ईयर 63% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी और फ्रॉन्क्स की कीमत साढ़े सात लाख से शुरू होकर तेरह लाख रुपए तक चली जाती है। सिक्स्थ पोजीशन पर महिंद्रा की स्कॉर्पियो आई है। अब ये जो सेल मैं आपको बताने वाला हूँ, ये स्कॉर्पियो एन और क्लासिक मॉडल मिलाकर सेल बताने वाला हूँ। लास्ट मंथ इन दोनों ही कारों के लगभग 14,807 यूनिट बिके हैं, वहीं पिछले साल के अप्रैल में 9,617 यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको ईयर ऑन ईयर 54% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी और दोनों ही स्कॉर्पियो की कीमत thirteen lakh fifty nine thousand rupees से शुरू होकर twenty four lakh fifty four thousand rupees तक चली जाती है। अब देखो फिफ्थ पोजीशन पर हुंडई की क्रेटा आई है, जिसका फेसलिफ्ट मॉडल रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हुआ था। लास्ट मंथ हुंडई क्रेटा के पंद्रह हज़ार चार सौ सैंतालीस यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में चौदह हज़ार एक सौ छियासी यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको 9% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। वही क्रेटा की कीमत 11 लाख रुपए से शुरू होकर बीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये तक चली जाती है। फोर्थ पोजीशन पर मारुति सुजुकी की डिज़ायर आई है। ये भी काफ़ी कंसिस्टेंटली अच्छा खासा परफॉर्म कर लेती है। इसका फेसलिफ्ट मॉडल बहुत जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है और लास्ट मंथ डिज़ायर के 15,825 यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के अप्रैल में 10,132 यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको 56% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। वही डिज़ायर की कीमत साढ़े छः लाख रुपए से शुरू होकर नौ लाख उनतालीस हज़ार रुपये तक चली जाती है। तीसरे नंबर पर मारुति सुजुकी की ब्रेजा ही है, जिसने Nexon को पछाड़ दिया है SUV सेगमेंट के अंदर और यहाँ पर ब्रेजा के 17,113 यूनिट बिके हैं। वहीं पिछले साल के अप्रैल में 11,836 यूनिट बिके थे। ईयर ऑन ईयर यहाँ पर आपको 45% की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी ब्रेजा के सेल्स में और इस कार ने काफ़ी बढ़िया तरीके से इंप्रूवमेंट करे हैं। लेकिन इसकी कीमत आठ लाख चौंतीस हज़ार रुपये से शुरू होकर fourteen lakh fourteen thousand rupees तक चली जाती है। दूसरे पोजीशन पर मारुति सुजुकी की वैगनार आई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बिकती है इंडिया में। लास्ट मंथ वैगनार के 17,850 यूनिट बिके हैं, वहीं पिछले साल के अप्रैल में 20,879 यूनिट बिके थे। यहाँ पर आपको 15% की गिरावट देखने को मिल जाएगी, लेकिन एक बार फिर से ये सेकंड पोजीशन पर आ चुकी है। वैगनार की कीमत पाँच लाख चौवन हज़ार रुपये से शुरू होकर सात लाख अड़तीस हज़ार रुपये तक चली जाती है। अब देखो फर्स्ट पोजीशन पर टाटा पंच आ चुकी है, जिसने सभी को चौंका दिया है और इसका सेल सुनकर आपके तो डेफिनेटली होश उड़ने वाले हैं। लास्ट मंथ टाटा पंच के उन्नीस हज़ार एक सौ अट्ठावन यूनिट बिके हैं, लेकिन पिछले साल के मार्च में दस हज़ार नौ सौ चौंतीस यूनिट बिके थे।
ईयर ऑन ईयर यहाँ पर आपको टाटा पंच के सेल्स में 75 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। इसकी कीमत छः लाख तेरह हज़ार रुपये से शुरू होकर दस लाख बीस हज़ार रुपये तक चली जाती है। देखो, टाटा पंच से पहले कभी कभी वैगनर फर्स्ट पोजीशन पर आ जाती थी, कभी डिजायर आ जाती थी, कभी बलेनो आ जाती थी, कभी कभी ब्रेजा भी फर्स्ट पोजीशन पर आ जाती थी, लेकिन इन सभी कारों का घमंड यहाँ पर टाटा पंच ने तोड़ दिया है और टाटा पंच अब इंडिया की मोस्ट सेलिंग कार बन चुकी है। इस वीडियो के बाद मैं top 25 best selling SUV कारों के ऊपर वीडियो लाने वाला हूँ, उसके लिए आपको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखना है।